अब बावना हो तो ऐसी जैसी शिव भक्त की है, तो बच्चा भी नहीं बाबा का, उसे ज्यान भी नहीं, लेकिन शिव भक्त है, लेकिन ऐसा भक्त है, जब जन भी जिता है, तो शिव को अरुपित करके जिता है. पिते हैं, उसका शुपरिया करते हैं, कभी जनका शुपरिया किया मेरे, तु मेरे गले की क्या समुझाता है, तु जीवन बैनी शक्ति है मेरे लिए, हे प्रकति माँ तेरा लाग लग शुपरिया, तु है तो मैं है। कभी शुक्रिया मान में उसका है। लेकिन शुव भर्त जन्री शुव को अरभीत करके उसका शुक्रिया बोल कर लिता है। कैसा होगा वो भर्त। अपनी भावना से स्कतर बांजलिया शुव को एक इस सुनवाई करता है। उमर बहुत हो गई गर में कोई बच्चा नहीं। एक भुले नाथ एक शिव एक बच्चा मुझे में लिचाए। इस सुनवाई हुए उस वक्त की जो अप्तलबना भी नहीं कर सकते। उसके घर में उस भुले नाथ में एक ऐसी आतमा को भेजा रा। जब वो आतमा चलती थी तो हजारों कदम उत जाते थी। जब मुस्ख उडाती थी तो हजारों की उदासी हर लेती थी। जहां वो खड़ी हो जाती थी खुश्यों की बहार आ जाती थी। जो ब्रहमन परिवार की जान थी। जो शुव की प्राण की शान थी। एसी हमारी दादी प्रकाश मरी की आतमा उस शीव भर्त के धन में जाते जब लिए। जो अश्च रखनों में अकेली नहीं जब लिए। अपने प्रकाश को साथ लेकर जब लिए। दादी के जनत से पहले बाबा ने ये मैसिज दिया था कि वो क्रोन से घंड जा रही है और तू जा रही है। क्या लिजन है उसके पीछे। अलाकि बेद नहीं कोला की कहा है पर अंतु इतना मैसिज दे दिया था बाबाबी। जिसके ग्रिष्टी के लिए घंटों इंगजार करते है जो चलते प्रती परिष्टा की पविप्रता की बेरी थी जो मंता मैं थी एसी हमाने काई।